केंद्रीय मंत्री के काफिले के सामने अचानक लाठी लेकर पहुंच गया शख्स, फिर जो हुआ दोस्तों हैरान कर देगा। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले से एक बड़ी घटना सामने आ रही है। यहाँ केंद्रीय गृह मंत्री, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय काफिले के सामने एक व्यक्ति लाठी लेकर पहुंच गया। ये मामला आज शाम का है, जिसमें नित्यानंद राय पश्चिमी चंपारण जिले में एक समारोह में सम्मिलित होकर पटना लौट रहे थे। देवरिया थाना क्षेत्र में जब उनका काफिला गुजर रहा था, तब एक व्यक्ति लाठी लेकर मंत्री की गाड़ी के आगे पहुंच गया, जिससे सुरक्षा कर्मियों में हड़कंप मच गया। केंद्रीय मंत्री के काफिले में उपस्थित सुरक्षा बल और जिला पुलिस के जवानों ने तत्काल कार्रवाई करते हुए लाठी लिए व्यक्ति को हटा दिया और उसे गिरफ्तार करके पूछताछ की गई। कहा जा रहा है ये मानसिक तौर पर विक्षिप्त व्यक्ति था, हालांकि इसकी कोई हमला करने की मंशा नहीं थी। मुजफ्फरपुर के आईजी ने बयान जारी करते हुए कहा कि वो एक मानसिक तौर पर विक्षिप्त शख्स था जिसे हटा दिया गया और सुरक्षा में कोई बाधा नहीं आई। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी गाड़ी पर नित्यानंद राय के काफिले पर लाठी से हमला किया गया, गाड़ी क्षतिग्रस्त हुई है, लेकिन पुलिस ने इसका खंडन किया है। पुलिस के अनुसार गाड़ी को, काफिले को और मंत्री को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। इस पर आपकी क्या राय है दोस्तों? अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।